दिल नयाल दानापूर रेलखंड के पास में तूरी गंज एस्टेशन के पास में अभी आप देख रहा हैं 20802 हटिया इसलामपूर नई दिल्ली जो गारी है वो दो हिस्सों में बटी गई और हम आपको बता दे कि बड़ा हाथसा होते होते टला है अलाकि यहां घटना 11 बजे की है अभी करीब धाई बज रहे हैं उस गारी को ब्रहुनात्पूर रेलवे एस्टेशन पर लाया गया और यहां पे दोनों बोगी को जोड दिया गया है और आपको हम बता दे कि यहीं वो गारी है जो इस गारी को टूरी गंज के पास से वहां से लाया गया और दोनों डबब को यहां पे जोड दिया गया सर आप लोग इसी गारी से आ रहे हैं क्या हुआ था सर पंडित दिन दयाल हम लोग बैठे बक्सर तक चली गाड़ी वहां आके न इस्टेशन था जेनुरन नहीं बक्सर से थोड़ा आगे उसके बाद फूल गई वहां खूल गई गाड़ी तो कुछ टाइम बाद तुरंट पता चल गया तो वहां रूका था आवाज ने हुआ मतलब परना चल गया कि गाड़ी खूल गई है तो आगे से रोग गया था उसके बाद कुछ टाइम तक वहां था फिर यहां आते रूपे हैं ज्यारा बज़े भटना हुई है और ज्यारा बज़े से अभी हाई बद रहे हैं हाई बज़े तक कोई रेलेवे अधिकारी लोग यहां आप लोगों कोई दीए क्या है कि नहीं कोई सब्दने अभी तक आप लोग ऐसी बठे है वहां से आधिया पंडी दिन रहां से नाम है रादिकाया था आप लोग बता सकते हैं च्या हुआ था था एक्चुली यह दो बोगी जोने स्प्रिट हो गया था एस सेबन और अब दोनों वोगी स्प्रिट हो गया और 11 11 बजे वह थी ती आप लोगों को आप वहां पे तो कुछ भी इंपर्मेशन नहीं मिली यहां पर तो कम से कम बतात हो रहे हैं और यहां पर देख रहे हैं कि यह लोग काम तो कर रहे हैं दिलबे वाले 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 अजी आजी तो क्या मानते हैं उसका आइडिया तो नहीं है रहूलाज अब बाहन जी कुछ बताते हैं अब परसान है कि नहीं है आप यह वह लोग परसान है दो खांटा से कुछ यहां पर मिल नहीं रहा है खाने के लिए हम लोग भूखा हुए है अब लोग दिलिस चले हुए है यहां होता है यहां तो लोग काफी मदद किये थे मदर इस बार जो घटना हुए तो यहां इसमें कितना परसानी हुआ है लेकिन अभी तो आसे नहीं मौसम ठीक कर दिया था ठीक है नहीं तो बहुत पर्सानी हुए है हम लोग पानी नहीं मिला आने के लिए कुछ नहीं मिला हम लोग दिली से चलेते सोचेते पहले पहुँच जाएंगे अधाई बज रही है इसका टाम है एक बज़े पहुचाने सब लोग परसान है बच्चे लोग परसान है बच्चे लोग बाहर रहते हैं मम्मी अभी नहीं पहुची घार सब लोग परसान है इसके अनपुर्णा देवी काफी परसान है हलाकि रेलवे जो रेलवे के तरफ से या आम जनता यहां पर अभी तक कोई मदद लोग भुखे प्यास से बैठे हैं मदद को नहीं आगे आए हैं तूड़ी गन से इस ट्रेन को रहुनातपुर में लाया गया और इस दोनों डब्बे को आपको हम दिखाना चाहेंगे देखिए अभी वो दुरुस्त किया जा रहा है ट्रेन का डब्बा यह दोनों ड्रेन के डब्बे को यहां पर ज्वाइंट किया गया और हम आपको बता दे कि बक्सर जीले के टूड़ी गंज में यह खाथसा हुआ था अलाकि संजुग अच्छा रहा कि कोई हताहत की सुचना नहीं है और अभी इस ट्रेन को दुरुस्त करके यहां से रमाना किया जाएगा सर अभी यहां अधिकारी भी रियायक अधिकारी भी पहुंचे हुए है और बक्सर से पंजाब किसरी के लिए संजग पार गया हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद